हाय गाइस, मेरा नाम है जतिन अग्रवाल। आप जुड़ चुके हैं The Bull of Dalal Street channel के साथ। मार्केट के अंदर ग्राइंडिंग कंटिन्यू हो रही है, नीचे के लेवल्स पे हम देख रहे हैं कि मार्केट यहाँ पे रुका हुआ है एंड you know आपको आपके शेयर्स कुछ कुछ बड़े अच्छे रेट्स पे मिल रहे हैं। अब अगेन बात यह है कि आपको लेना क्या है, तो जैसे कि मैं पहले अपनी पुरानी वीडियोस में कह चुका हूँ कि मेरे ख्याल से आपको वो चीज़ लेनी चाहिए तो जो चल रही है, क्योंकि उसके साथ मोमेंटम है, you know वो रिस्पेक्ट कर रही है अपनी ट्रेंड लाइंस वगैरह को, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं आपको एक और अच्छी चाल देखने को मिल सकती है। या फिर बिल्कुल ऐसी चीज़ लें जो बिल्कुल थ्रो अवे प्राइजेस पे आ गई है। जैसे बड़े सारे शेयर्स हम डिस्कस कर रहे थे कि 200 वीकली मूविंग एवरेज पे आ गए हैं, तो इन्फो एज हो गया, you know Lalpat I think उसके अराउंड घूम रहा है। अब वो देखना पड़ेगा मुझे कि एग्जैक्टली कहाँ पे है, बट इन्फो एज मुझे ध्यान है, मैंने सुबह चेक किया था उन लेवल्स पे, जुबिलेंट फूड वर्क्स उन लेवल्स पे हैं। तो अगर ऐसे शेयर्स आप लेते हैं तो मुझे लग रहा है बहुत अच्छी बाइंग अपॉर्चुनिटी यहाँ पे बन सकती है, क्योंकि 200 वीकली, 200 दिन की मूविंग एवरेज पे नहीं है, वीकली पे है। इसके नीचे जाएंगे तो काम बहुत खराब हो जाएगा। तो मुझे नहीं लग रहा कि इसको तोड़ेंगे ये चार्ट्स यहाँ पे। एंड ग्राइंडिंग लगातार देखो चल रही है, तो मेरे को तो कहीं ना कहीं एंटिसिपेशन है कि जब चलना चाहिए तो सीधा सीधा चलना चाहिए, बाइंग का मौका नहीं देना चाहिए। बट जब तक नहीं चल रही मार्केट तब तक देखते हैं क्या होता है, कैसे होता है। And definitely I have been wrong in anticipating the quantum of correction, specially last one month के अंदर जो स्टॉक्स में करेक्शन आई है वो नहीं लगा था आएगी। अगर वो लगा होता आएगी तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं पोजीशंस को थोड़ा डिफरेंटली मैनेज किया होता। बट ये ज़रूर है कि कुछ कुछ सेक्टर्स में, जैसे IT sector की मैंने आप लोगों से बात करी थी, तो वहाँ में करेक्शन थोड़ी एंटिसिपेट हो गई थी। एंड uh, कुछ टाइम पहले आपको ध्यान हो तो पावर और केपेक्स पे बहुत चर्चा करी थी, तो वहाँ कहीं ना कहीं पैसा काफ़ी शिफ्ट किया था, जहाँ पे इतनी सिवियरिटी नहीं है करेक्शन की। कुछ कुछ जगहों पे तो करेक्शन भी नहीं है उस हिसाब से। अगर आप एबीबी इंडिया वगैरह के चार्ट्स देखेंगे तो काफ़ी क्लीन चार्ट्स हैं अभी भी, राइट। तो थोड़ा बहुत पैसा इधर उधर रोटेट हो रहा है। डिप्लॉयमेंट करी है मैंने अपने फंड्स की। I think you know lot of stocks are very very reasonably valued. Auto sector पे आपकी नज़र रहनी चाहिए, ऑटो एंसिलरीज पे आपकी नज़र रहनी चाहिए, कहीं ना कहीं उनके चार्ट्स अच्छे लग रहे हैं अगर टेक्निकल पर्सपेक्टिव से मैं खाली देखूं। पर अगर मैं उनको फंडामेंटल के नज़रिए से भी देखता हूं तो चिप शॉर्टेज और इनकी वजह से थोड़ी ज़्यादा हैमरिंग हो गई थी। आप देखोगे अगर बजाज हीरो जैसी कंपनीज को, उनके पी रेशियोज इतने सस्ते हैं कि फंडामेंटली भी आपको बहुत सस्ते लगेंगे कंपनीज। तो fundamentally, fundamentally and technically you know these companies are looking very very cheap. And कहीं ना कहीं अच्छे जोन्स में अगर आप उठाते हैं, अच्छे लेवल्स पे उठाते हैं और अपना थोड़ा होराइजन बढ़ा देते हैं। अगर आपका होराइजन ही लेट से तीन महीने का है तो थोड़ी यहाँ पे दिक्कत आ सकती है, बट अगर आप उसको छः महीना कर दें, साल कर दें, दो साल कर दें, तीन साल कर दें, तो आप देखेंगे कि आपको बहुत सारे शेयर्स ऐसे लगेगा थ्रो अवे प्राइसेस पे मिल रहे हैं। And these are brilliant levels to accumulate those shares. एक जगह जहाँ पे करेक्शन लगातार चल रही है आईटी से रिलेटेड, जो कि हो गया टेक, राइट। तो टेक शेयर्स जो हैं वहाँ पे करेक्शन लगातार चल रही है। Yes, after you know the numbers Zomato did give a good bounce up, but आप देखोगे ओवरऑल टेक में करेक्शन जारी है।
तो वहाँ पे हमें थोड़ा ध्यान रखना है कि ज़बरदस्ती वहाँ पे फंड्स डिप्लॉय नहीं करने। अब कुछ कंपनीज हैं जो बहुत अच्छे लेवल्स पे आ रही हैं, वहाँ पे आप खरीदना चाहें आप खरीद सकते हैं, बट वही है कि कोई कंपनी अगर बीच में घूम रही है ना, ना वो ऊपर जा रही है ना नीचे के लेवल्स पे आपको लग रहा है कि यहाँ पे रुक जाना चाहिए, तो उन कंपनीज को आप थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं। So still a lot of confusion in the market, I won't deny it, but मैं कंफर्टेबल हूँ यहाँ पे कैपिटल डिप्लॉय करने में, मैं कर भी चुका हूँ। तो मैं अपना ब-, शांति से बैठा हुआ है, bought a lot of things जो मुझे सस्ती लग रही है मार्केट के अंदर, कुछ चीज़ें ऐसी भी ली जिनके साथ मोमेंटम वगैरह चल रहा है, and I think I should do fine over here. मेरे को ऐसी कोई बड़ी दिक्कत नहीं लग रही लंबे समय के हिसाब से। तो if your horizon is let's say only three months, then I am pretty sure कि आप मुझसे ज़्यादा कंफ्यूज होंगे इस समय, but as you increase your horizon you become very comfortable in this market. So that would be it guys. बाकी जैसे जैसा जो होगा मैं अपडेट देता जाऊंगा। टेलीग्राम वगैरह पे भी अपडेट्स लगातार आते रहते हैं, चार्ट्स वगैरह वहाँ शेयर होते रहते हैं। बीच में जैसे कल मेटल सेक्टर के साथ क्या-क्या हुआ वो सारा वहाँ पे मैंने शेयर किया था। तो अगर आप टेलीग्राम ज्वाइन करना चाहें मुझे बता सकते हैं, मोबाइल नंबर डिस्क्रिप्शन में है। Thank you so much, I see you in the next one. Bye bye, जय हिंद।